वाहिगुर्जी दा खाल सा शिरी वाहिगुर्जी दी फते आज जड़ी कथा असी तो हाड़े नाल शेयर करांगे ओस कथा विच्च बाबा दीव सिंग दी एक बच्चे ते मेहर कीमे हुंदी है एहे दसांगे एक बार एक बच्चे दे पेपर हुंदी हन ते ओहो पेपर पढ़दा है लिखदा है साब काम करदा है प्रन्तु ओहो बच्चा पेपरां दीवेच फेल हो जानता है जड़ो ओहो बच्चा पेपरां दीवेच फेल हो जानता है ता ओह बहुत ज़्यादा डिप्रेशन दीवे बच्च रहन लग पेंदा है ओहो सुकूले जानदा है ता बच्चे उसदा मजा कुड़ांदे हन पर ओहो बच्चा इन्नी सोजी वाला वे नहीं हुंदा कि ओहो किसे नू कोई जवाब दे सके या कुछ छोटी जही उमर देवेच जदो कोई बच्चा फेल हुंदा है तो उस फेर भी उस बच्चे नू जदो सुनिया उसने कि ओहो फेल हो गया है वो बच्चा बहुत ही डिप्रेशन रोलदा है अपने माबाप उनू कहता है कि होन उसने अग्य नहीं पढ़ना है मैं होन स्कूल नहीं जा मांगा क्योंकि जे मैं स्कूल गया ते स्कूल वाले बच्च जे मेरा मजाग उडान गे इननी गल सुन के माबाप भी उनू थोड़ा समझा अंदे हन कि कोई गालनी बेटा जिंदगी च उतार चड़ाव बहुत आंदे हन तो ते है जे छोटा है जे तू होन अठमी च फेल हो गया है कोई गालन नहीं आपा एक वार होर पेपर दमांगे तू पास हो जामेगा पर उस बच्चे ते एह गैरी साट सी उस दे दिल ते एह गैरी साट वज्जी सी ते उस ने ठान लया कि उह स्कूल नहीं जावेगा कारद्या ने थोड़ा जेहा उस ते प्रेशर पाया कि हुन तू दवारा तो ज्वाइन करेंगा स्कूल नू ते नहीं पढ़ना है उस दे माँ भाप भी बहुत टैंचन चाहिए कि बच्चा इन्नी टैंचन लैरेया है पड़ाई दी कि फेल हो गया है इस कार के ओह भी बहुत दुखी रहन देहन कुज कू दिना बाद उस बच्चे नू दमाग दे विच एह जे है ख्याल आन्दा है ओ सो जोजदा है कि जे मैं मार जामा ते मेरी सारी ही मुश्कल दा हल हो जावेगा ऐहो जेहे ख्याल उस बच्चे दे मान विच आन्दे हन ते ओहो कल्ला चुप चाप कमरे विच ही बैठा रहन दा है जो दो इस दी माता उसनों बलौन दी उस दी मम्मी उसनों बलौन दी ते भी उस भी टैंचन हुंदी है ओहो उस बच्चे नों थोड़ा जयावी अपने ज़ना तो परे नहीं सन कर दे क्योंकि उननों टैंचन सी उननों भी लगदा सी कि कुछ एहे ना कार लगे ओधे मा बाप भी टैंचन विच रहन लगे ओहो एक दिन उस बच्चे ने खाना खान तो इनकार कर दिता ते उस दिमा ने बहुत सहला के प्यार नाल बहुत ही प्यार ना समझाया बेटा जिन्दिगी बहुत बड़ी है यह परमात्मा देन है ते जो दो परमात्मा ने सानू पैदा किता है ते परमात्मा ही इसनू खतम कार सकता है परमात्मा ही मार सकता है ते जे तू फेल हो गया है ते इस विच भी परमात्मा भी कोई मर्जी होएगी तू पर मात्मा ते विश्वाश रख, रब ते विश्वाश रख, तेरे नाल साब कुछ अग्य तो चंगा होवेगा, तू पढ़ाई करेंगा, मेनत करेंगा, तू फेर तो पास हो जावेंगा पर उस बच्चे दे मान विच एक आस भी सी, की शायद उस दी ममी ठीक कहा रही है, उस दी माँ उसनों सही रस्ते पौना चौनदी सी, इस कार के यो हो, कई बार उसनों कोई कहानी सुना के, किसे तरह वी उस दा दिल ठीक कार दिन दे, उस दा मन खुश करंदी कोशिश कर दे एमे दे विचार मन विच चल दे रहन दे, कुझ दिना बाद ओहो फिर तो स्कूल कारदया दे नाल गया, कारदया ने बड़ा ही सही ओग दिता, उसनों प्यार नाल स्कूल छाड़ के आए, मैडमा नू टीचर अध्यापका नू भी समझा के आए, कि बच्चा बहुत अध्यापका ने साथ हिता, प्यार ना उस बच्चे नू समझाया, कि कोई भी बच्चा उसनों परिशान नहीं करेगा, ना ही कोई तांग करेगा, ति ओ बच्चा थोड़ा जिया स्कूल गया, फिर कर रहा के रोण लग बया, कि मैं पिछली गलास चे नहीं बैठना, मैं उ पड़ाई वेच नहीं लगदा, ते उस दी माता ने जोदो अपने बच्चे नू स्कूलों आंदे हुए, रोंदा होया वेख्या, उस दामान भी पार आया, उस नेराब बग्ये परमात्मा अग्ये बेंती किती, ये परमात्मा मेरे बच्चे नू दांद्रूस्ती बख्ष उस दी माता वी पाठ करदेशन, पंजाबी परिवार देशन, ओवी नितने मिस्यन, रोज पाठ करदेशन, ते नाल दे प्रोसियां देकार, उस दी ममी वैसे ही अपना मन होला करण गई, कि चलो कोई गाल नहीं, किसे नाल कोई गाल करिये, ते शायद ही उस दाहाल मिल है कि साधना पूत बहुत टैंचन लेंदा है 2 असी के करी Many इस बहुत टैंचन चहां। वो पढ़ना करता है और फिस्सकूल भीन जापएगा लुबूर्गल का कोई गाल नहीं एन्या टैंचन सब्सक्राइब भी खरहा। तो चया है उ het आप्यों ना आप आप पच्छे गुर्द्वारा साहिब ले जाईये तांके उस देमाननू शान्ती मिले ओनने सलाब नाई की ओहो बच्चे नू माईन फ्रेश करन लई डिप्रेशन तो दूर करन लई डिप्रेशन हाटाउन लई बच्चे नू किते कुमाले आंगे उन्यने गुर्द्वारा साहिब जाँ दे सलाब नाई ओहो अमरी सर गये अमरी सर बच्चे ने कुम्या मथ्था टेक्या सनान किता मन होर होया खोशिया थोड़े जियें चेहरे ते आई उस बच्चे दे गुर्द्वारा साहिब मथ्था टेक्या लंगर शक्या ते नाल भी आए ताभी बच्चे दे मान तो पार थोड़ा हो गया परमात्मा जानी जान हन ओहो अपने पगतां दा साथ हमेशा देन दे हन ते ओहो जान दे हन कि किसे नूँ कित्धे रखना है ते किसे नूँ कि वे खुश करना है क्योंकि उस राब हाथ डोरा है जे परमात्मा इक र पार उस देवास्ते पहला खोल दा है कि यहे एद्रोदी पार लंग जावे इस करके परमात्मा ते विश्वाश करना चाहिदा है परमात्मा सिर्फ अपना सिद्धक पर्खदा है कि यह बंदा किन्ना को सिद्धक कर सकता है बाकी होर परमात्मा कोई कठिन परिक्षा नहीं ल जीद के उन्हा ने जोत विच के उपाया, जोत दाया थोड़ा जेहा के उखरेया लै आये, मथ्था टेकन उपरांत उथे बाबा जी दी बानी सुनी, शाम दे टैम उन्हा ने उथों दी भापस आगे, जड़ा के उथों दी लैके आये सन, उही उन्हा ने बच्चे दी थोड़ा जेह लाया, उस दे सीस थे थोड़ा जेह लाया, ते ओ बच्चा आराम ना सों गया, कि जीमें की उन्हा बहुत ही प्यारी नींद आई होगे, जीमें की आज उन्हा सकून मिलिया होगे, कि पतानी किन्ने के चिरांदी उस दी नींदर खुंजी होई, जो आज पू जी दी, जोत वाला की उलिया एसन, उस विच थोड़ा की ओहोर मिक्स करके रोज ही जोत लगानी शुरु कार दिती, एक दिन पए, दो दिन पए, चार दिन पए, बच्चे दी हालत विच थोड़ा जया सुदा आराया, ते ओहो हुन रुजाना स्कूल जान लगया, कि थे ओ बच्चा ए सोचता सी कि ओहो अपने आपनों खतम कर लवेगा, पर बाबा दीप सिंग उस दे अंग सांग सहाई हो के उस दा साथ दिता, उसनों हिम्मत दिती, ताके ओहो पड़ लिख के कुछ भान जावे, ते ओहो हुन पड़ाई विच भी हो शियार सी, ते पड़न लग अगली क्लास विच भी हो गया, थोड़े ही चीरवाद एक्जाम दे विच उस ने बहुत चंगे नंबर प्रापत किते, वो बहुत खुश सी कि एमे लगदा सी कि मम्मा कोई जादू हो गया है, ओरना ने बाबा दीप सिंग जी दा, शहेद सिंगा दा शुकराना किता, हे प पर्याकरन लई, बहुत बहुत शुकराना किता, तान बाबा दीप सिंग परनाम सिंगा नुकिता, शहीदा नुकिता दे आपने कारवेच खुशिहाल लिल्यां दी, एसे तरह एस बच्चे दे मान वेचवी बाबा दीप सिंग प्रती, गयरी शर्दा, प्यार, पावना सी, सिद्ध क सबरना किता होया काम जुरूर रास आंदे हन। बाबा जी उन्ना दे अंग संग सहाई हुन दे हन। बस विंती यही है कि निमाने बन के जाओ परमात्मा देकार ते परमात्मा सब कुझ दिन्दा है। बाहि गुर्जी दा खालसा बाहि गुर्जी दी फते।